Hena Shahab ने सिवान लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। अब जानते हैं कि कौन सी पार्टी की तरफ से भी वो चुनाव लड़ेंगी, क्या कुछ जानकारी है, जानेंगे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा से। सर, क्या जानकारी है?
देखिए, Hena Shahab का पिछले कुछ दिनों से राजद से खटपट चल रहा है और वो खटपट तभी शुरू हो रही थी जब उनको पिछली बार राज्यसभा चुनाव में उम्मीदवार नहीं बनाया गया था या आरजेडी ने राज्यसभा नहीं भेजा था। तब कहा जा रहा था कि शायद राजद का Hena Shahab से मोह भंग हो चुका है। मोह भंग होने के पीछे रीजन भी है। लगातार तीन चुनाव में राजद ने उन्हें टिकट दिया सिवान से 2009, 2014 और 2019, लेकिन तीनों बार अलग-अलग उम्मीदवारों ने उन्हें शिकस्त दी। पहले 2009 में निर्दलीय उम्मीदवार ओम प्रकाश यादव ने उन्हें हराया, 2014 में मोदी लहर में फिर से ओम प्रकाश यादव बीजेपी के सिंबल पर चुनाव लड़े और तब शिकस्त दी, और 2019 में कविता सिंह, चूंकि ये सीट जेडीयू के खाते में चली गई, तो, तो कविता सिंह ने उन्हें मात दे दी। उसके बाद से धीरे-धीरे करते हुए शहाबुद्दीन का खासतौर पर जब 2021 में निधन हुआ, उसके बाद से Hena Shahab और उनके पुत्र जो ओसामा है वो सब लोग अलग थलग पड़ते चले गए राजनीति में और लालू परिवार से उनकी दूरियां बढ़ती बढ़ती चली गई। वैसे ये सिलसिला तब शुरू हो गया जब शहाबुद्दीन को जिला बदर किया गया और उनका ज्यादा समय सिवान के बजाय पटना या दिल्ली में ही बीतने लगा और फिर वो जेल चले गए। तब से चीजें बदलनी शुरू हो गई। हालांकि एक वक्त ऐसा भी था जब सिवान में शहाबुद्दीन की तूती बोलती थी और शहाबुद्दीन ही वो शख्स हैं जिन्होंने कभी लालू यादव की सरकार तक बचाई थी, विधायकों को अपने पाले में किया था और उस समय अहम भूमिका निभाई जा रही थी। लेकिन इसका इनाम भी राजद परिवार की तरफ से मिला, ऐसा राजद परिवार कहता है, आरजेडी कहता है। लेकिन बाद के दिनों में, चाहे पिछली बार जो उपचुनाव हुआ था उसमें भी आ, कहा जा रहा है कि Hena Shahab में मुस्लिम मतदाताओं को राजद के खिलाफ वोट करने के लिए प्रभावित किया था, चूंकि राजद से खटपट चल रही थी उनकी। पिछले दिनों आपने एक इंटरव्यू में भी सुना होगा, तेजस्वी यादव से Hena Shahab को लेकर पूछा गया, तब उन्होंने कहा कि Hena Shahab या ये लोग तो खुद को राजद से अलग मानता है, ऐसे में हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी को बांध कर तो रखा नहीं जा सकता है, लोकतंत्र है, स्वतंत्र है सब लोग। तो उससे उनकी मंशा झलक गई थी कि Hena Shahab को शायद इस बार भी आरजेडी उम्मीदवार नहीं बनाने जा रहा है और शायद इसकी भनक Hena Shahab को लग चुकी है और यही वजह है कि उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए ये साफ कहा है कि इस बार वो किसी से अलग नहीं है। हालांकि राजद के बारे में उन्होंने कहा कि राजद से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उनको, लेकिन ये सिर्फ स्टेटमेंट पर है, राजनीतिक बयानबाजी है, वैसे दिक्कत तो है और ये दोनों तरफ से दिखता है। खैर, उन्होंने साफ कहा कि वो सिवान लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगी, निर्दलीय लड़ेंगी, कोई पार्टी नहीं होगी और वो नहीं तो फिर ओसामा साहब यानी शहाबुद्दीन के जो पुत्र हैं वो भी चुनाव लड़ सकते हैं, यानी या तो माँ या फिर पुत्र, कोई भी चुनाव लड़ सकता है, ऐसी बातें सामने आ रही है। तो अब देखने वाली बात होगी कि जब चुनाव में वो उतरती हैं तो फिर किसे नफा और किसे नुकसान होता है। जाहिर तौर पर अगर वो चुनाव में उतरती हैं तो राजद को बड़ा झटका लग सकता है, चूंकि राजद के वोट बैंक में मुस्लिम और यादव का जो समीकरण है उसी पर पकड़ है Hena Shahab का भी। तो ऐसे में एक बार फिर से जो जीत का सपना है राजद को, महागठबंधन को, उसमें नाकामी हासिल हो सकती है Hena Shahab के उतरने के बाद। अब थोड़ा सा हम नजर बता देते हैं कि शहाबुद्दीन का जो सियासी सफर था वो कब से कब शुरू हुआ था। तो उन्नीस सौ नब्बे में शहाबुद्दीन पहली बार जीरादेई से चुनाव जीते थे। उसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में जनता दल के उम्मीदवार पर विधायक बने। फिर उन्नीस सौ छियानवे से 2004 तक वो राजद के टिकट पर चार बार सांसद चुने गए। लेकिन 2004 के बाद जब केसेज वगैरह चला तो फिर उसके बाद उनका पॉलिटिकल करियर धीरे धीरे अंत की ओर जाने लगा और फिर 2005 में जब वो जेल से बाहर आए तब डीएम ने सीसीए के तहत उन्हें जिला बदर कर दिया और उसके बाद दिल्ली पटना में उनका ज्यादा समय बीतने लगा और फिर धीरे धीरे हाशिए पर वो चले गए। अब देखते हैं कि इस बीच में कुछ डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश होती है या नहीं होती है, लेकिन फिलहाल Hena Shahab ने मन बना लिया है कि वो या उनके पुत्र चुनाव सिवान से लोकसभा का लड़ सकते हैं।
तो देखिए, Hena Shahab या उनके पुत्र निर्दलीय चुनाव अब लड़ेंगे, इन्होंने ऐलान कर दिया है। लेकिन अगर Hena Shahab निर्दलीय चुनाव लड़ती है तो राजद को काफी ज्यादा नुकसान होगा, क्योंकि एम वाई समीकरण की जब बात होती है तो वही पकड़ Hena Shahab की है। अब देखना होगा कि वक्त के साथ तस्वीरें कैसे साफ होती है। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।